सब्सक्राइब, हाँ यू अगर हमें ऐसी चीज पता चल जाए जिसको खाने से हम बिमारी नहीं पढ़ेंगे, तो कितना अच्छा होगा ना, आज के इस वीडियो में ऐसी चार चीज़े बताऊंगी, जिसको गर आप भिगो के खाएंगे, तो आप बिमार ही नहीं पढ़ेंगे, आपका पूरा बोडी हेल्दी हो जाएगा, तो सो प्लीज डू वाच दिस वीडियो टेल एंड, इसमें बहुत इंपोर्टन चीज़े हैं, जो आपके घर में बहुत एजिली एविलेबल हैं, अगर आप इनको रोज लेंगे, तो आपक चीज़ों को भीगोते क्यों हैं। कई चीज़े ना ऐसी होती हैं, जिनको भीगो के खाए न और उनके benefits बढ़ जाते हैं। और कई बार क्या होता है, कि जो हम चीजे भीगो रहे हैं, उनमें कोई न को जय को भीगो उनका और आपको सारे उसको benefits ही मिलते हैं तो बिगोने से क्या होता है कई बार चीजों में और प्रेजन अगर प्रेजन होता है जो अगर आप पानी में निकल जाता है और शोक करने से जो nutrition content होता है कोई भी चीज जिसको सोक करिए उसकी value कई गुना जादा बढ़ जाती है this is the reason why we need to soak thing before we eat सबसे number one पर जो चीज आपको बिगो के जरूर खानी चाहिए वह है oats आपने सुनाई होगा it is high in fiber इसका fiber content जो है हमारे stomach के लिए बहुत अच्छा है हमारे digestion के लिए बहुत अच्छा है पर जब आप इसको बिगो देते हैं तो इसमें natural present omega 3 fatty acids होते हैं इसमें अच्छी मातरा में protein होता है इसमें calcium होता है इसमें potassium magnesium present होता है जब आप इसको सोग करके रख देते हो ना इसका nutrition content बढ़ जाता है और आपकी body के लिए यह बहुत यह अच्छे तरीके से काम करता है साथ ही साथ इसका जो fiber है ना वह आपके stomach को clean करने में बहुत अच्छा काम करता है और दूसरा जो ओट्स को सोग करके अगर आप रखेंगे और सुबह आप खाएंगे चाहे दूद में मिला के skimmed milk में दही में या किसी भी चीज़ा coconut milk के साथ तो यह आपको काफी देर तक full feel कराता है मतला if you are a working person आप सुबह कुछ heavy खाके खाना जा सकते हैं जिससे क देंटिल जिले हम बहुत है दाले दाले बहुत ही अच्छी चीज़ है अगर आप इनको भीगो के रखेंगे और अगर कर सकते हैं तो आप इनके sprouts बना लेंगे तो it is one of the amazing thing हम भीगोते और sprout क्यों बनाते हैं जिससे इनका nutrient content बढ़ जाता है इनका fiber जो हमारे body में बहुत nutrition जो है ना absorb होने लगते हैं यह आपको कौन कौन से चीज़ कर सकते हैं आपके red beans हो गए kidney beans हो गए चना हो गया black चना हरी मूं की दाल हो गई जो भी दाले आपको भीगो के अच्छे लगती हैं आप उन्हें रात को एक कटोरी में भीगो सकते हैं सुबह चाहे तो आप उनको आपको बहुत easily मिलेंगे जिससे आपकी immunity boost होगी आप infection से अच्छे से fight कर पाएंगे और डालों में बहुत अच्छे vitamins में होते हैं जो हमारी body के लिए बहुत ही बहतरी हैं आप सोप करके खाएंगे कुछ दिन खाके देखिए आपको फूल काफी देर तक फील खरेंगे आप आपको जो body में रोज ठकान लगती थी आपकी body में iron की deficiency थी वो सब ठीक हो जाएगी अगर आप इनको daily basis पे consume करने लगेंगे another important is cumin seed जो जीरा होता है जीरा को अगर एक चमच जीरा को रात को इगलास पानी में बिगो के रख देंगे जो जीरे का पानी होता है सुबहे वो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है rich in vitamin C है magnesium है iron है यह लेने से आपको gas की problem कई लोग को बहुत जादा gas होती है stomach में दर्द होता है या भूग नहीं लगती it is good for your liver आपके liver को बहुत जादा strong करता है कईयों को nausea की बहुत प्रॉब्लम होती है diarrhea की problem होती है उन सब चीजों के लिए cumin seed water is really good यह लेने से आपका stomach बहुत ही अच्छा रहेगा आपका पेट साफ होईगा आपको stomach अच्छी डाइजेशन से लेटेड प्रॉब्लम नहीं होगी फोर्थ वेरी इंपोर्टन चीज जो आपके घर में भी होगी copper के यूटेंसिल में आप पानी रखें जैसे आपका कोई भी copper का बर्तन है copper का जग है copper का ग्लास है उसमें पानी रात को भरके रखें सुबे वह प पानी रखेंगे या कोई भी चीज रखें जिसको आप बाद में consume करते हैं तो हमारी बॉड़ी में जो trace element copper के रूप में चाहिए हमाई thyroid gland को भी active रहने के लिए copper की जूरत होती है तो अगर आप पानी को रात को रखेंगे copper के बरतन में सुबह पीएंगे तो आपकी बहुत अच्छी बूस्ट होगी आपकी बॉन्स बहुत जाता स्ट्रॉंग हो जाएगी तो copper water is really good for your health कोशिश कीजिए दिन में कम से कम एक बार copper का पानी जरूर कीएं और copper का पानी पीने के लिए उतको रात को भीगोना जरूरी है मतलब रात में भरके रखें यह नहीं भी रखना होगा फिर आपको से consume कर सकते हैं copper is one of the best element आपकी body को immunity boost करने के लिए चाहिए आपको बहुत तरीके की infection से fight करने के लिए चाहिए तो do drink this और यह चारो चीजे जो मैंने आज आपको बताई हैं अगर आप इनको regular basis पे लेते हैं तो I am sure आप बिमार नहीं आप बिमार नहीं पढ़ेंगे आपको तकान नहीं होगी body में खून की गमी नहीं होगी आपका digestion टी करेगा तो you will feel better I hope you like my videos for more video do like and subscribe and share with your friends thank you for watching